कि यह जो मैं छोड़ा साथ वीडियो आपके सरे पेश कर रहा हूं यह मेरा खुद का नहीं है मेरा दिली में एक दोस्त था कुकु मालेक उसने मुझे फॉरवर्ड किया है लेकिन यह वीडियो देखने के बाद मेरे मेरे दिल को यह वीडियो चूगया इसलिए मैं आपके साथ यह वीडियो पेश करना चाहता हूं मुझे शेयर करना चाहता हूं कुछ ऐसा था मतलब एक्जाक्ली नहीं बड़ कुछ ऐसा था कि अच्छा आदमी था है ना बहुत अच्छा आदमी था अरे कुछ ना कुछ तो कहना था ना उसके जनाजे में कुछ तो बोलना था अगर नहीं कहते तो जुमाने को तुमारी अच्छाई पे शक हो जाता अच्छा बता हो अगर अच्छा था तो उसे अच्छाए का हिसाब क्यों नहीं दिया जब वो जिन्दा था हफ्ते बर ते वो पूछ रहा था ना कभी उसके सवालों का जवाब क्यों नहीं दिया वो पूछता था कि मेरी जिन्दगी में दुख के सिवा और कुछ नहीं है तो हसके कह देते थे तू इसके सिवा कुँछ और भी पूझे का क्या ने है काश इसी हसी ठाके के सिल्सले को तोड़ कर देखा होता काश कि जितनी बार उसको अलविदा कहा है उसी रास्ते से कभी मुड़ के उसको देख लिया होता कि वो वहाँ से कहां गया है वो गर नहीं जाता था अपनी गाड़ी किसी कोने में अंदेरे में खड़ा करके अकेला गाड़ी में बैठके रोया करता था किता था क्यों ये चारों तरफ दुख मेरे पीछे पड़ गया है रोता हूँ अपनी माँ को याद करता था कहता था मां कितना दुख है क्यूं मुझे इतना दुख मिल रहा है मां मैं अकेरा हूँ मां तू मुझे छोड़ की चले गई मां तूम सब लोग जानते थे ना कुछ दिनों से वो अलग सा रहता था दूर सा रहता था कहा तो था उसने मिलो मुलाकाते करनी है जो किसी और से ना कही वो तुम से बाते करनी है और तुम कहते थे लो यह फिर से शुरू हो गया दो तीन जोक्स वाटसअप कर देते थे और सोचते थे कि वो समल जाएगा अच्छा अदमी है ना समझ जाएगा काश उसे एहसास दिला दिया होता काश बिना वजे गले लगा लिया होता अपने पास बिठा लिया होता काश यह जानते की हर रोज वो जान बूच कर बिना कुछ खाए बेयोश कैसे हो जाता है काश यह समझते की वो बोलते बोलते अचानक हमोश क्यों हो जाता है काश उसके लिए ही उसके साथ लल लिया होता उसी के घर की दिवारों से ज़्यादा काश उसके चेहरे को पढ़ लिया होता सिर्फ उसकी कबर से एक ही आवाद आएगी अब कि अगली बार मेरे जैसा अगर कोई मिल जाए तो उससे बाते करना मुलाकाते करना उसका दिल रखना उसके घर जाकर उसे तूफ़े देना और उस गंदे मानूस पंदे पांसी के पंदे को खिड़की से बाहर पैख देना तब वो शायद जिन्द की जीने का होसला करेगा तब वो शायद खुश रहने का फैशला करेगा यह बाते हम सब जानते हैं हम सब को पता है पर आज कहना लाजमी था ताकि तुम किसी के घर जाके सफेद लिबास पहन कर ये ना तुम्हें कहना पड़े कि वो एक अच्छा अदमी था वो एक अच्छा अदमी था Thank you Sorry I got a little Thank you